आज हम पढ़ने वाले हैं passive voice based on imperative, यानी PASSIVE VOICE जो IMPERATIVE वाक्यों पे आधारित होता है। तो सबसे पहले ये जानना पड़ेगा कि भाई IMPERATIVE वाक्य होते क्या हैं, तब तो अपन उसका एक्टिव PASSIVE बनाएंगे। तो IMPERATIVE सेंटेंस का मतलब या मीनिंग से क्या पता चलता है? IMPERATIVE का मतलब होता है जरूरी। अगर ये काम मैंने कहा ये काम IMPERATIVE है तो मतलब करना ही पड़ेगा। हिंदी में इसको इस, इस तरीके के वाक्यों को कहते हैं आदेशात्मक वाक्य। क्या कहते हैं? आदेशात्मक वाक्य। IMPERATIVE वाक्य को हिंदी में क्या बोलते हैं? आदेशात्मक वाक्य। जब हम क्या क्या होता है, ऑर्डर देना, किसी को हम ऑर्डर देते हैं, किसी को हम एडवाइस देते हैं, या किसी से हम कोई रिक्वेस्ट करते हैं। तीन जगह पे इसका यूज देखने मिलता है। कहां कहां देखने मिलता है? ऑर्डर, रिक्वेस्ट, एडवाइस या सजेशन। वो एक ही चीज है, एडवाइस सजेशन। एक बार और, ऑर्डर, रिक्वेस्ट और सजेशन, इनको दिखाने के लिए हम IMPERATIVE वाक्यों का यूज करते हैं। लिख लीजिए अपनी कॉपी में, फटाफट नोट्स बना लीजिए। तो क्योंकि हम IMPERATIVE सेंटेंस का एक्टिव वॉइस भी सीखेंगे अभी और PASSIVE VOICE भी सीखेंगे, तो हमें दोनों ही सीखना है। अगर मुझे एक्टिव वॉइस में यानी डायरेक्ट बोलना है तो मैं कैसे बोलूंगा, और एडवाइस PASSIVE VOICE में बोलना है तो मैं IMPERATIVE बोलना है तो मैं कैसे बोलूंगा। तो पहले अपन एक्टिव वॉइस के बारे में बात करते हैं, डायरेक्ट ऑर्डर वगैरह या एडवाइस कैसे दी जाती है। तो ये याद रखो, order, advice, request, order, advice, request या एडवाइस को आप सजेशन भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? ठीक है, इनको हम बनाने का जो तरीका है वो सीधा है, सीधे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। कैसे बनाते हैं IMPERATIVE सेंटेंस? सीधे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा दो और ऑब्जेक्ट लगा दो, इसी से ऑर्डर, रिक्वेस्ट, सजेशन बन जाते हैं। कैसे बनते हैं? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। जैसे मुझे किसी से कहना है कि दरवाजा बंद कर दो, ऑर्डर दिया मैंने, क्या बोला मैंने? मैंने कहा दरवाजा बंद कर दो यार, दरवाजा बंद कर दो। तो दो बातें आई हिंदी में, दो हिंदी में शब्द हैं, दरवाजा और बंद करना। तो बंद करने को क्या बोलते हैं? तो क्लोज यानी क्रिया, वर्ब है, तो मैं क्या बोलूंगा? क्लोज। और क्या क्लोज करना है? The door. ये हो गया हमारा ऑर्डर, क्लोज द डोर। मैंने कहा दरवाजा खोल दो, तो मैं क्या बोलूंगा? Open the door. सपोज मुझे किसी से कहना है खाना खा लो या खाना खाओ, क्या बोलना है? खाना खाओ, तो कैसे बोलेंगे? ईट फूड। पानी ले आओ, दो बातें आई, पानी लाओ, तो लाने को क्या बोलते हैं? ब्रिंग वाटर। तो देखो कुछ भी नहीं लग रहा, देखा जाए तो क्या है, ब्रिंग क्या है? वर्ब है। ईट क्या है? वर्ब है। ओपन क्या है? वर्ब है। क्लोज क्या है? वर्ब है। और ये जिस पे असर कर रहा है वो ऑब्जेक्ट है। ये सब क्या लिखे हैं? ऑब्जेक्ट है। तो ये हमारा एक्टिव वॉइस बन गया। क्या बना? लेकिन हमें एक्टिव वॉइस नहीं बनाना, हमें तो बनाना है तो हमारा चैप्टर PASSIVE VOICE है, तो अब हम इसका बनाएंगे PASSIVE VOICE। क्या बनाएंगे? अच्छा, ये जो ऑर्डर है ना, यही एडवाइस की तरह लिखा जाएगा और यही रिक्वेस्ट की तरह लिखा जाएगा। इसका पैटर्न में चेंज नहीं आता है। जैसे क्लोज द डोर बोला तो किसी ने थोड़ा कड़क आवाज में बोल दिया दरवाजा बंद कर दो, तो ऑर्डर है, है ना। थोड़ा एडवाइस की तरह बोलो यार क्लोज द डोर यार, है ना, ऐसा बोल दिया। और रिक्वेस्ट करनी हो तो इसमें यार प्लीज लगा दो यार, तो इसमें प्लीज लिख दिया। तो पैटर्न थोड़ी ना बदल रहा है, पैटर्न बार बार क्या हो रहा है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो इसी चीज से हम बार बार क्या बनाएंगे, ऑर्डर भी बनाएंगे, एडवाइस भी बनाएंगे और रिक्वेस्ट भी बनाएंगे। पैटर्न का फॉर्मूला सिंपल है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस, एक बार और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस, एक बार और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस। इसको याद रखना है, इसको नोट करिए, फिर अपन PASSIVE VOICE की तरफ चलते हैं। जैसे ये IMPERATIVE होता है वैसे नेगेटिव IMPERATIVE भी होता है। तो नेगेटिव IMPERATIVE मैं आगे बता रहा हूं, पहले आप IMPERATIVE नोट करो, फिर नेगेटिव IMPERATIVE करेंगे। भाई नकारात्मक आदेश भी तो देते हैं, दरवाजा बंद मत करो, उधर मत जाओ, ठीक है। तो नेगेटिव भी बोलते हैं, पॉजिटिव उधर जाओ उधर मत जाना, ऐसा भी बोल देते हैं। तो नेगेटिव भी बोलते हैं और पॉजिटिव भी बोलते हैं, तो यूज दोनों ही होते हैं। अब मान लेते हैं कि ये नेगेटिव है, नेगेटिव IMPERATIVE के बारे में एक बार और बात कर लेते हैं। कौन से शब्द पे है? जैसे क्लोज द डोर, दरवाजा बंद कर दो, दरवाजा बंद मत करो, ऑर्डर दे दिया नेगेटिव में, तो आप क्या करोगे? डोंट क्लोज द डोर, दरवाजा मत खोलो, डोंट ओपन द डोर, खाना मत खाओ, पानी मत लाओ। सारे सेंटेंस में क्या लगा दो, कुछ और नहीं लगता है, डज मत लगा लेना अपने मन से, मतलब अपने मन से नहीं चलना है, अपन को वही करना है जो ग्रामर का रूल कह रहा है। आप मिस्टेक रहेंगे ग्रामर के रूल पे, डोंट ही लगता है और कुछ नहीं लगेगा। इसको भी नोट कर लीजिए, ये है नेगेटिव IMPERATIVE। नेगेटिव IMPERATIVE क्या होगा? डोंट लगा देंगे, डोंट क्लोज द डोर। अब हम चल रहे हैं PASSIVE VOICE की तरफ। एक्टिव क्लियर हो गया ना, अब हम PASSIVE VOICE बना रहे हैं, तो एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ऑर्डर वाले सेंटेंस की। कौन से सेंटेंस की? ऑर्डर। जैसे किसी ने कहा, ओ, पहले एक्टिव वॉइस के बारे में बात कर रहे हैं। किसके बारे में बात कर रहे हैं? एक्टिव। एक्टिव वॉइस का फॉर्मूला क्या? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। क्या फॉर्मूला है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसका बनाना है मुझे PASSIVE VOICE। क्या बनाना है मुझे? PASSIVE VOICE। पहले फॉर्मूला लिख दे रहा हूं, क्लोज द डोर। क्या वर्ड है? क्लोज द डोर। यह है मेरा फॉर्मूला, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब मुझे PASSIVE VOICE बनाना है इस सेंटेंस का, तो मैं क्या करूंगा, मेरे को फॉर्मूला पता होना चाहिए। यहां पे मैं हमेशा किससे शुरू करूंगा? लेट से। किससे शुरू करूंगा? लेट से। एक बार और किससे शुरू करूंगा? लेट। लेट के बाद मैं लगाऊंगा ऑब्जेक्ट। क्या लगाऊंगा? लेट, फिर ऑब्जेक्ट, फिर लगाऊंगा बी, फिर लगाऊंगा थर्ड फॉर्म। ये बन गया हमारा formula, let object be V three. तो ये क्लोज द डोर का आंसर बनेगा let the डोर, ऑब्जेक्ट है द डोर बी क्लोज्ड, ये हो गया हमारा आंसर। तो close the door, let the door be close, दरवाजा बंद कर दो, दरवाजा बंद कर दिया जाए। क्या बोला जाएगा PASSIVE VOICE में? दरवाजा बंद कर दिया जाए। English में कैसे बोलेंगे? Let the door be closed. Clear है? Open the door, let the door be open. Bring water, let the water be brought. बात समझ में आ रही है? नोट कर लीजिए फटाफट, फिर आगे चलते हैं। अच्छा, अब अगर मैंने इसका नेगेटिव बनाया, मैंने क्या बनाया इसका नेगेटिव। सपोज क्वेश्चन लिखा है don't plus V one plus object, negative बना रहा हूं, डोंट क्लोज द डोर। क्या बना रहा हूं मैं? डोंट क्लोज द डोर। तो सेंटेंस किसका बन गया? नेगेटिव का। किसका बना? नेगेटिव का। तो इसका जब हम PASSIVE VOICE बनाएंगे तो बनेगा लेट द डोर, यहां पर जो बी लिखा है ना, इन दोनों के बीच में मुझे लगाना पड़ेगा नॉट। क्या लगाना पड़ेगा? नॉट यहां लगेगा। Let the door not be close. क्या बनेगा? Let the door not be close, यानी नॉट डोर ऑब्जेक्ट और वर्ब के बीच में लगाना है, बी के बीच में, हेल्पिंग वर्ब और ऑब्जेक्ट के बीच में। नोट कर लीजिएगा अच्छे से, let the door not be closed. हाँ, ये नेगेटिव हो गया, ये ऑर्डर वाला नेगेटिव बना लिया हमने। अभी हमने बनाया था ऑर्डर एफर्मेटिव और ऑर्डर नेगेटिव। अब हम बात करते हैं सजेशन या एडवाइस की। किसके बारे में बात करेंगे? सजेशन, एडवाइस देना, किसी को कोई सुझाव देना, एडवाइस देना। अब मैंने किसी से कहा कि हेल्प द पुअर, मैंने कहा गरीब की मदद करो, हेल्प द पुअर। मैंने एडवाइस दी, मैंने कहा यार उसकी मदद करो, हेल्प द पुअर। तो अब ये कौन सा सेंटेंस बना? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, लेकिन सुनने में क्या लग रहा है? ये सजेशन। अब मैं बनाऊंगा इसका PASSIVE VOICE। क्या बनाऊंगा मैं? PASSIVE VOICE। ये एक्टिव वॉइस का फॉर्मूला था मेरे पास, अब मैं क्या बदलने वाला हूं इसको? एक्टिव से पैसिव। तो देखो पैसिव कैसे बनेगा, फॉर्मूला समझो। ये ऑब्जेक्ट है ना हमारे पास, ध्यान से देखना, ऑब्जेक्ट को पहले लिखते हैं। ऑब्जेक्ट क्या होगा? The poor. ऑब्जेक्ट के बाद लगाना पड़ेगा आपको शुड। क्या लगाना पड़ेगा? Should. The poor should. Should एक मॉडल वर्ब है और PASSIVE VOICE हमेशा थर्ड फॉर्म लेता है, इसलिए इसमें लगाना पड़ता है बी। तो object plus should plus be plus V three, ये हमारा फॉर्मूला है। Object should be V three, should. तो हम बोलेंगे the poor should be helped, यानी गरीबों की मदद करनी चाहिए। Let the poor should be, गरीबों की मदद होनी चाहिए, गरीब की मदद करो, गरीब की मदद करनी चाहिए। तो the poor should be helped, formula क्या बना? Object plus should plus be plus V three. अच्छे से नोट कर लीजिए इसको। इसका नेगेटिव बनाना हो तो वही नियम वही लगना है। जैसे मैंने कहा don't help the poor, किसी ने क्या बोला? Don't help the poor, मैं मैंने नेगेटिव बता रहा हूं, किसका नेगेटिव IMPERATIVE है। तो the poor should, यहां पर भी वही नियम है, should not be, should not be, ये बन जाएगा इसका नेगेटिव। नेगेटिव बनाने के लिए क्या करना है? Should not be. अच्छे समझ में आ गया? कुछ है नहीं, ऑर्डर वाले को लेट से बनाना है, एडवाइस वाले को शुड से बनाना है। अब अपन तीसरा और देख लेते हैं, हमारे वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा, फिर, फिर इसके कुछ एडिशनल रूल हैं वो अपन आगे देख लेंगे। तो थर्ड रूल पे चलते हैं। अब हम पढ़ेंगे रिक्वेस्ट वाले सेंटेंस। तो जो रिक्वेस्ट वाले IMPERATIVE है, फॉर्मूला तो वही है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, बस फर्क इतना है कि वहां क्या लगा देते हैं, प्लीज लगा लेते हैं या काइंडली लगा लेते हैं। क्या लगा लेते हैं? प्लीज या काइंडली। जैसे क्लोज the door, यही एग्जाम्पल था हमारा पहले वाला, क्लोज the door, क्या सेंटेंस था? क्लोज the door. इसके पहले आप क्या जोड़ दो? Please close the door. अब ये बन गया क्या? रिक्वेस्ट। तो अब आप क्या करोगे, PASSIVE VOICE बनाना है अब आपको। ये एक्टिव वॉइस है, ये कौन है? एक्टिव है। अब आप किसमें बदल रहे हो? पैसिव में। तो प्लीज वर्ड को हटा दोगे आप, सबसे पहले क्या करोगे? प्लीज को हटा दोगे और प्लीज की जगह पे लिखोगे you are requested to. क्या लिखोगे? You are requested to. क्या लिखोगे? You are. ये, ये पूरा का पूरा वर्ड किसकी जगह पे आ रहा है? प्लीज। या काइंडली लिखा होता तो काइंडली की जगह लगा देते। You are, कई बार ऐसा होता है you are please requested to, you are kindly requested to, ऐसा भी लिखा आता, तो उसको मत लिखिएगा, वो गलत होता है। काइंडली रिक्वेस्टेड टू नहीं कहना चाहिए, क्योंकि काइंडली की जगह पे ही रिक्वेस्टेड टू आ रहा है, तो दोनों शब्द एक साथ यूज नहीं करते हैं। क्या मैंने कहा? काइंडली और रिक्वेस्टेड टू का यूज एक साथ नहीं होता है। तो अब आएगा you are requested to, बाकी क्या लिखा है? क्लोज the door, तो बस बाकी का वो का वैसे का वैसे ही लिख दो, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, तो बनेगा you are requested to close the door. ये बन गया हमारा answer, same as it is बनना है, you are requested to close the door. क्या बनेगा? You are requested to close the door. लिख लीजिए। अब इसका नेगेटिव बनाना हो तो हाँ, यू आर नहीं, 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 इसका नेगेटिव देखो, इसका नेगेटिव ही इंपॉर्टेंट है। इसका नेगेटिव ऐसे बनेगा, जैसे प्लीज, सपोज ऐसा लिखा, please don't close the door, कहाँ पे नेगेटिव आ रहा है? Please don't close the door, तो इसका आंसर बनेगा यू आर रिक्वेस्टेड, यहां पे, यहां पे ये मैं लिख दे रहा हूं नेगेटिव के लिए, you are requested not to, क्या होगा? You are requested not to close the door. इसका नेगेटिव में नॉट की पोजीशन को चेक कर लीजिएगा, कहीं पर भी एरर आती, कभी नॉट इधर लिखा मिल जाएगा, कहीं यहां लिख देते हैं, कहीं यहां लिख देते हैं, कभी यहां लिख देते हैं। अपन को इससे मतलब है इसकी पोजीशन शुड बी करेक्ट, तभी आपको एक नंबर मिलेगा, वरना चार ऑप्शन होंगे और चारों में नॉट की पोजीशन अलग होगी, आपको कहां टिक लगाना है ये याद होना चाहिए। कहां लगेगा? You are requested not to, you are not requested to नहीं बनेगा इसका आंसर। एरर कैसे बनती है? You are not requested to, पर वो नहीं है उसका answer, you are requested not to. कहां लगाओगे? You are requested not to, you are not requested to गलत है, you are requested not to सही है। तो ये आता है क्वेश्चन, यहां पर नॉट आएगा या यहां पर, दो ऑप्शन तो ऐसे ही मिलेंगे आपको। क्लियर है अच्छे से? तो हमने ऑर्डर देखा IMPERATIVE का, रिक्वेस्ट भी देख लिया और सजेशन भी देख लिया। अब इसमें कुछ और भी पॉइंट्स हैं जो हमें डिस्कशन करने हैं, लेकिन वो अपन करेंगे अब पार्ट है, वो हमें थोड़ा सीखना पड़ेगा, क्योंकि जैसे आप एसएससी सीजीएल में मेंस में जाओगे तो वही वाला क्वेश्चन मिलेगा, ये वाला नहीं मिलेगा, ये तो प्री में मिलेगा, मेंस वाला क्वेश्चन कुछ और मिलेगा, तो उसमें थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा और कुछ नहीं है। यहाँ तक क्लियर हो गया अच्छे से? तो आज हमने क्या-क्या पढ़ लिया, ठीक है। चलो तो आज की क्लास को यहीं समाप्त करेंगे।